टमाटर की ऐसी चटनी जो कि बिना चीनी की तैयार होगी, खाने में जितनी स्वादिष्ट और टेस्टी लगेगी, बनाने में उतना ही आसान है। Hi everyone, Prerna delicious food में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर की खट्टी मीठी चटनी। तो यहाँ रफली चॉप किया हुआ हमने टमाटर ले लिया है। इसे चॉपर में अच्छी तरह चला लेंगे और बारीक पीस लेंगे। चॉपर में चला लेने से टमाटर की चटनी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगती है और बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। यहाँ पे हमने कुछ मसाले लिए हैं। यहाँ पे हमने जीरा लिया है, सौंफ लिया है, हरी मिर्च, कलौंजी और तेल लिया है। और ये चटनी खाने में इतनी स्वादिष्ट लगती है कि आप इसे समोसे, पकौड़े, पराठे, कचौड़ी किसी के साथ खा सकते हैं। इसके सामने सारी चटनी आपको बेकार लगेगी। तो यहाँ पे हमने पैन लिया है, उसमें हमने तेल को डाल दिया है। तेल हमारी गर्म हो जाएगी तब यहाँ पे हम जीरा को ऐड कर देंगे। जीरा थोड़ा देर हो जाने के बाद इसमें हम सौंफ को ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें हम कलौंजी डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह भुन जाएगी तब इसमें हम वन पिंच हींग डालेंगे। हींग डालने से टमाटर की चटनी में बहुत अच्छा स्वाद आता है और ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी मसाला को मैंने ऐड कर दिया है। सारी मसाले अच्छी तरह भुन जाएगी तब इसमें हमने जो चॉप किया है ना टमाटर, वो यहाँ पे हम ऐड कर देंगे और टमाटर को अच्छी तरह पकने देंगे और जिससे कि चटनी का स्वाद और भी अच्छा होगा। यहाँ पे टमाटर के पेस्ट को हमने अच्छी तरह मिला लिया है। अब इसे कवर कर देंगे और फाइव से टेन मिनट तक इसे पकने देंगे, जिससे कि हमारी टमाटर अच्छी तरह गल जाए। यहाँ पे हम थोड़ी सी नमक ऐड करेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी पक जाती है। अब इसको दो से तीन मिनट तक ढककर पकाएंगे, जिससे टमाटर हमारी अच्छी तरह गल जाएगी। और हम कवर हटाकर देखते हैं दोस्तों कि हमारी टमाटर हुई या नहीं। तो हमारी टमाटर अच्छी तरह गल गई है। जो हमने टमाटर चॉपर में पीसा था उसमें थोड़ा सा हम इसमें पानी मिलाकर ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब हमने यहाँ पे सभी चीज़ें मिक्स कर दिए और थोड़ा सा इसे पकने देते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारे टमाटर यहाँ पर अच्छी तरह गल गई है। अब अब इसमें हम वन टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह मिला लेंगे। देखिए हमारा टमाटर का कलर कितना अच्छा तरह तैयार हुआ है। और हम इसमें अब गुड़ को ऐड करेंगे। गुड़ डालने से टमाटर का टेस्ट बिल्कुल दुगना हो जाएगा और एक खट्टी मीठी चटनी तैयार होगी, जो कि हमने यहाँ पर बताया था आपको पहले भी कि ये बिना चीनी से तैयार होगी। अब इसमें हम आधा कप पानी ऐड कर देंगे और पानी ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे।
बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में चटनी तैयार करेंगे, जो कि हम रोटी, पराठे, कचौड़ी, पकौड़ी, समोसे सभी के साथ इसे खा सकते हैं। और ये बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। एक थिक सी चटनी तैयार होगी जिसे आप अच्छी तरह डिप कर खा सकते हैं पराठे के साथ। गुड़ और पानी डालने के बाद इसको हम एक से दो सेकंड के लिए कवर कर देंगे, जिससे कि गुड़ अच्छी तरह गल जाएगी और टमाटर भी अच्छी तरह यहाँ पर हमारे पक गए हैं। तो यहाँ पे गुड़ को हमने गला लिया है, अब थोड़ा सा इसे पकने देते हैं। देखिए हमारी टमाटर की चटनी कितनी अच्छी तरह बनकर तैयार हुई है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यह बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं।